इस तरीके से मेरा जो शेडूल है बहुत जादा बीजी होता है इसलिए वीडियो भी डागना नहीं हो पा रहा था तो सोचा कि अभी होई रहा है काम तो दो दो मेकप चल रहे हैं ये वाला दीवया है और स्टैल कर रही है ये पहली बार मेरी इस टुडेंट ने मेकप किया है पायल ने तो देखिए आइस नीचे करो फर्स टाइम मेकप किया है पर ठीक है डन है और इसका भी यहाँ पर मेकप ही चल रहा है अभी तो ये माधूरी कर रही है इसका मेकप और गाइस आज हम लोगोंने पूरे ड्रेसे यहाँ पर लगा के रखे जितने भी ड्रेसे मैंने सीले है उतने लगाए है ये पूरे ड्रेस मेरे है और कुछ दो जो लास्ट है ये जो हाँ ये जो दो ड्रेसे से ये कस्टमर के ड्रेसे से गाई और बहुत सारे ड्रेसे से बट वो यहाँ जगा नहीं है इस वज़े से लगा नहीं पाई मैं और इस तरीके से मेरी क्लासेस चलती है तो आप समझी गए होगे कि मुझे टाइम क्यों नहीं मिलता है तो वीडियो बनाने के लिए बिल्कुल भी समय नहीं मिल पा रहा है बट मैंने सोचा क्यों ना छोटा सा व्लॉग डाल लू मैं आज के इस वीडियो में तो मिलती हूँ आपको फिर से थोड़े दिर के बाज सो गैज मॉर्णिंग में ही मैंने डी आइवाइ कर लिया था मेरे फेस के लिए तो यह देखिए बर्फ है इसको मैंने सो गैज बर्फ लगाने से जो भी आपके ओपन पोर्स होते है ना वो क्लोज हो जाते है एंड स्कीन केर हमेशा करना बहुत ज़रूरी होता है मेर स्कीन बहुत ठकान लग रहा था मुझे बहुत ठकी ठकी स्कीन लग रही थी तो मैंने यह वाला फेशल किया है बर्फ फेशल किया है यह जो कटोरी में है यह दूद है दूद और मलाई एंड गैज उसमें मैंने शहेड डाला था तो यह वही कर रही थी मैं देखिए सिप नॉर्मली आपको रब करना है बर्ग को फेस पे बहुत अच्छा लगा गा इस करने के बाद बहुत फ्रेश स्कीन हुई मेरी मुझे बहुत ही पसंद आया ये मैंने सुखने के लिए रख दिया और सुखने के बाद जब मैंने फेस को वाश किया तो बहुत थी फ्रेश फ्रेश स्कीन लग रहे थी मेरी I hope कि आपको ये DIY पसंद आएगा अगर वीडियो पसंद आती होगी तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब मैं चैनल गैज आप एक बार तो भी ये जो फेशल मैंने बताया है इसे एक बार तो भी ज़रूर कीजिए बहुत अच्छा है गैज ये स्कीन के लिए बहुत ही अच्छा है So गैज फर्स्ट बारिश हो रही है एंट तन में खाना खा रहा है कुठे कशला आंगोर कर आला जा जाए कर दो कर दो कि अच्छा है कर दोड़ी जाए है हाँ हो चांट इस देगोर हाँ अच्छा है बीला एंट वेयर एंट इन यहां पे गी एक मेक अप रेडी था और ये दूसरा make up चल रहा था और ये दिवया उसे बता रही थी गाईज मुझे भी बिल्कुल भी समय ने मिलता है पूरा दिन कैसे जाता है मेरा बिल्कुल भी पता ही नी चलता है पूरी life, पूरा दिन और पूरी जिंदगी मेरी busy ही है गाईज बहुत टास्किंग वाले जिंदगी है so फ्लीज so फ्लीज अगर आपको मेरे videos, मेरे channel पतन दाता होगा so फ्लीज लाइक कीजिए मेरे channel को subscribe कीजिए मेरे channel को, like कीजिए वीडियो को इसके लाएब। बहुत जम से बारी रुई है अब अब तो देखिए ये स्टुडेंट लोग उपर से भीग के आया है और तनू भी आया है अच्छा हां कोत्रा का लाओ लाओ खाली में हौँ हूँ है ही ही लग वाई बीटल में क्या दते है तो गाईश जैते की बारीश हुई है तो मैंने बनाएं ये ब्रजिय ये ब्रजिय देने जारे हैं में इनको कि अधिकर हां कि अधिकर हां कि अधिकर हमाले घर बे घर बे पाद पाद बुकड़ा है देखों हुआ है छटें अ१ाद रची ना are you अधिकर समावे हे करा दें हो आद्या करbereich गना चाह्रा और छेखिए के अे अधिये त्हुन हो जादो ढ्रीक स्क्राद मॉन सकते हैं जल जबब हो जाए हुआ हम जाता गुट है माम दिया मेरे मिज़ चेटी जबी तुन ऐसा कुछ लिया ऑप चलो आज का व्लॉग यही पर एंड करती हूं और मिलती हूं किसी और व्लॉग में तब तक किलिए पाई एंड टेक केर एंड लब यू अल